हेलो एवरिवेन मी अक्षता तुमची एजुकेटर तुमा सर्वान सर टीचिंग एग्जाइम्स भाई ग्लोबल ओनलाइन प्लाटफॉर्म वर्ति मना पासना स्वागत करते हैं फ्रेंट्स ग्लोबल ओनलाइन प्लाटफॉर्म ने एक कंप्लीट सीरीज लॉंच के लिए लिया है फर अपकमिंग महाराष्ट्रो सेट एग्जामिनेशन 2023 साथी या पर्टिकुलर सीरीज मदे अपन माथमाटिकल रीजनिंग मदे पेपर वन्ज ओ यूनिट आहे तो त्या म सिस्वर्थिकाई क्वेस्टेंज आज आपन स्वाल करूए त्क्लास मदे त्या पूर्वी महाराष्ट्र सेट एग्जामिनेशन 2023 सेट जो कंप्लीट कोर्स लॉंच के लेला है वाया ग्लोबल ओनलाइन प्लाटफॉर्म या मदे आमी तुमाला फॉलविंग फीचर्स प्र प्रवाइड करने तिल तुमाला मल्टिपल एमसी क्यूश ची प्राक्टिस 50 मॉक टेस्ट प्रवाइड करने तिल फुल सिलिब्स नोट्स प्रवाइड करने तिल और इजी कोर्स फीस है ते 2,500 पसंट रिदुस करून 2,000 करने त अले लिया है तुमाला फीचर्स चा द्वा माक्सिमम एक्जाइम मदे स्कोर करूँ शकाल अन गयारेंटेट सेलेक्शन तुमाला बेट उन जाईल आशा पद्धाती नी ग्लोबल ओनलाइन जी आप्लिकेशन आए ते प्लेस्टोर वर्ती सुद्धा अवलेबल आए तुन तुमी जाहे प्लेस्टोर वर्न में जाहे तो सार्च करालिसा है फ्र पत्मारास्थ्रा प्रेपर वनलेट वन्तAP अाई बिफेरेंट करक्ष्प couple सेचजा व्र्स और अनुक्र एजए फ्लेस्ड सब्보पा सघी युजज इलेच में जाहे बलेट सुद्ध करालिसा टांक आपिवए लिकेशनन फिलोशन छे स प्लाइन प्लाटफर्म जान चाप पेपर टू चा सब्जेक्ट्स मदे फॉल्वें दिला पाई की कौन ता जरी सब्जेक्ट असेल त्या स्टूडेंट साथी नोट्स नहीं सब्सक्राइन चाहिए यह पर्टिकुलरा पाईलेशन माध मोस्ट इंपॉर्टन नोट्स जाहे पेपर टू साथी और फाईली एक्पेक्ट्टे एम्ची की उसे इक्जाम मद यूषक्ता ताशा पध्यातीचे से कंपाइलेशन बनुन अताले लाहे जैंसा जैंसा पेपर टू खालिल पाई के दिलेला सब्जेक्ट पाई की असेल तत्या साथी है इम बेनिफीशल रहे मैनेजमेंट, एकनोमिक्स, कंप्यूटर साइंस, कॉमर्स, हिस्ट्री, सोशोलोजी, साइकलोजी, हिंदी, पब्लिक अड्मिनिस्ट्रेशन, लॉइ, इंग्लिश लिट्रेचर, फिजिकल एजुकेशन, जियोग्रोफी, पॉलिटिकल साइंस, सोशल वर्क, एजुकेशन, ला पॉचिनिटी ला, ग्राप करा, दिलेला, वाट्साप नंबर वर्ती, कॉन्टाक करू शकता, फॉर्दी, इन्रॉल्मेंट, ओफ दी, कॉम्पाइलेशन, और दी, कोर्स, ओके, सो, मुविंग ओन इन्टी लेक्ट्चर, आज आपन काही जे काल चे, क्वेस्टेंज होते, त समझा, ठीक है, टोटल, 10 मेंबर जाती, एन इस एक्वल टू 10, आशा, कंडिशन मदे, बाहरून जर एनारा एखादा वेक्ती, बाहरून एनारा जर एखादा वेक्ती, काही वैल्यू घ्यूने तसल, काही वैल्यू, वैल्यू मंजे काही, समझा है, पर्टिकुलर ग्रूप सब्सक्तों 200 चोकलेट, प्रटिका कड़े 20, 25, 20, ठीक है, एवरेज पंदेउन ठीक होलेलोता, राइट, एवरेज काहलोता आपला 20 में, पहिल है कंडिशन मदे, एवरेज काहलोता 20, मी तुम्हाला कंडिशन काही दिल्ली उती, मी तुम्हाला केस नंबर 1 मदे का एक्स्प ग्या एक लक्षेद ग्या गश्चा चा कंपेड़िएं अपटे आपन ग्वाली ओच ला कंपेड करतो यह एक एवरेज चाबीस वेखर बाहर उने आरा वित्ती जड़ अवरेज यौड़िज वैल्य पूर अनत असल आवरेज यौड़िज चॉकलेट आना तसेल तर ये नारी नवीन सरासरी मदे कही ही फरक हो नार नहीं हे एक कंक्ल्यूजन निकालो तो एला एक्स्प्लेइन करने सटी सुद्धा मी तुमाला एक्जाम्पल दिलो तो का है कि मां सग्यान कड्यादी 20-20-20 चॉकलेट होते 10 विद्धारती होते एवरेज का आसते टोटल टोटल चॉकलेट किती है 2 शे भागी ले मेंबर किती है 10 आवरेज आला 20 सरासरी आली 20 अत्या सरासरी सग्याना काड़ता है तसलास हमें एक्षपेट करते भरपूर ख्लासेस जाले ले ठीक है अत्या है जाले आवरेज साटी वाल्यू सिमिलरली या मदे अपन काय ब ट्या टाइम ला आवरेज नवीन आवरेज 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 नवीन सरासरी जेता ची वैल्यू किती है नारे लक्षदा दोनशे चॉकलेट होते त्या मदे एक्स्ट्रा वीस बाहरू आले ले मजे बेडिस किती जाली 200 प्लस 20 टोटल मेंबर किती जाले आदी 10 होते माम आ अंतर ची कंडिशन आपन काई बगितली होती यस त्या मदे आपन काई बगितलो तो ग्रूप आहे परत 10 विद्धार्त आंचा ग्रूप ओके त्या मदे बाहरू नवीन आरा वेक्तिया वेज जो आहे जास्त चॉकलेट आंतो है आई थिंग मी एक्ती सुसल कहती चॉकलेट ची वैल्यू सांगित लिए ठीक है परत एक्स्पेइन करूआ अपन दहा विद्धार्ति परतेकान कड़े 20-20 चॉकलेट टोटल आहे दोंशे चॉकलेट ओके समाहे किती 2-100 चॉकलेट ची टोटल विद्धार्ति किती आहे तोम दहा है आवरेज किती यह ना रहे मां वीस है ही जाली condition 1 ओके ही जाली condition 1 या condition मदे अपन एका मानसाल ला introduce करता होत तो ये नारा वेक्ती लक्षद है ये नारा वेक्ती 20 चोकलेट आनतो है का नहीं आवेस 31 आनतो है एक लक्षद ग्याईच जर ये नारा वेक्ती exact चोकलेट आनत असल average येवड़ेच change ओनार ने average सार करानार है पन या वेस ये नारा वेक्ती 31 चोकलेट ग्यों नतो है मंजे आर्थाच सग्यान कड़े 20-20-20 होते हाचा कड़े 31 एक condition असते average मदे लक्षद ग्या सग्यान कड़े सारखी संख्या असाला पाईजे तर या condition मदे एक आव एक्ती कड़े 31 और दूसरे कड़े 20 चालेल का नै अपन काई करनार ये 31 आनि बाकी चान चे 20 बैलेंस करना सटी 31 काई करेल 31 वाला काई करेल प्रत्ते काला 1-1-1-1 चोकलेट दिऊँग टाकेला तर प्रत्ते काला कड़े किती होनारे 21-21-21-21 चोकलेट होनार अथा जाली सग्यांची बराबरी सग्यांची बराबरी जाली बरोबरी आधी 20-20 सग्यांची बरोबरी होती अथा 31 वाला आला 31 वाला नी 20 वाला अमधर डिफरेंस आये मा काई करनार कदी पन जमां एकादी वेक्ती एक्स्ट्रा ग्यून ये तासेल, तो तो काय करना रे त्याच वाटना रहे, ये कायी एक्स्ट्रा क्वाण्टिती हासेल, किती वाटना रे तेमी तुम्माला एक्स्प्लीन करेल, ठीका, आथा इतल अलक्ष त्या, हे जाली old average new average बोगवापन new average ची value का होनार मैं आजी 200 चोकलेट होते त्या मदे बाहेरू ने नारे वेक्ति नी 31 चोकलेट आनले divided by total member किती जाले आजी 10 member होते ता ये नारा 1 add जाला मौन अकरा जाले ठीक इती किती जाले 231 231 भागी ले अकरा कर किती है नारे 112022 एक रहला 111011 तर नवीन average ची जी value आए new average ची जी value आए ति का हली 21 पहले किती होते 20-20 में तुम्हाला काई सांगी इतले बाहरू ने नारे 31 अंतो है 31 वाला काई करेल जे काई extra ची quantity आए तर जागड़े किती extra है वी स्पेक्षा किती जासते है त अकरा जासता है तर रहलेले अकरा चॉकलेट तो सगला 10 में बाटना है प्रत्य काला 111 चॉकलेट समझला सग्या ना at least condition प्लीज समलें दिया ठीक है तर आपना आता question बोगवेथ sorry case बोगवेथ 3 ये नारा वेक्ती बाहरून आता कमी चॉकलेट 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 समझा गुरूपे 35 condition दहा विद्धार्ती n is equal to 10 total sum किती आए sum किती आए berries किती आए average आला होता 20 ही condition चालू होती बाहरून ये नारा वेक्ती 20 चॉकलेट तर आनला नए 20 चाल आनला ना ये आवेस 20 चाल कमी आनला ठीके कमी स्वीट सा आनला कि मा कमी मिठाई आनला जे करिए समझा ठीके आधी किती आलेले होता 2 शे बाहरून ये नारा बाहरून ये नारा for example 9 चॉकलेट आनलेला फक्त 9 चॉकलेट आनाई चे किती होते दला जर तो 20 आनला आसता तर सरासरी मदे काईस बदल जाला नासता 20 चाल आनला आसता तर सरासरी वाडली आसती जे काई तचा कड एक्स्ट्रा चॉकलेट होते तो होते सग्यान मदे वाटला आसता पर यावेस काई होते तो कमी चॉकलेट गी उने तो है अर्थात तो काय करना रहे जे काई दहा विध्यारती आहेत त्या पई की जोड़े एक्स्ट्रा ची चॉकलेट दूसरे विध्यारतान करे प्रेजेंट आहेत कि मा सग्यान ची वैल्यू सार्खी करने सटी नव अनी 20 मदे खुब फरक है अज़्यान करून काही काई आमाउंट ओफ चॉकलेट गेल। तीन कंडिशन पाईले अपन यनारा वेक्ति सार्खी आमाउंट आने तो सेल एवरेज सरासरी मदे बदल नहीं यनारा वेक्ति आवरेज पिक्षा जास्त वैलियो ने तो यनारी नवीन सरासरी का होना रे मां सरासरी नविन सरासरी जीये नारा है तैया अची वैल्यू डिक्रीज असना화 है कमी असना क्या है प्रूव करा मां प्रूव करते लक्षत हां आता इचे दोशी होटे है ओके एक मेमबर जाला के अखा मेमबर नियाले नूड रट आकाटीशAmputer लिंग average is equal to sum divided by total sum किती होना रहे अधी होते 200 चोकलेट त्या मदे 9 आड़ जाले किती जाले 29 बागी ले total member किती जाले आता आकरा दिधा होते आता एक आड़ जाला आकरा करा division 111011, 119099 सरासरी आधी किती होती 20 सरासरी आता किती जाली 21 आधी सग्या student कड़े किती किती चोकलेट होते 20 20 20 चोकलेट होते यह नारा नव घ्यू नाला त्या निकाई केला प्रत्ते एक विद्धार त्या कड़ून 1111 चोकलेट गेतला समझत है समझत है काई जाले ले ओके या कंडिशन में काई जाले ले तो गुरूप मदून घेत है एक्स्ट्रा चोकलेट आनले त्या होते निकाई केला तो गुरूप मदे दिले होते आर्थात राइट पनि थे काई करते है तो काड़ून घेत है कंक्ल्यूजन ला यू आतापन कंक्ल्यूजन काया है शिंपल परत-परत में सांगति आ अरथे चाहित रितरी इंपोर्टन्स आ लग्षद्या कंक्ल्यूजन आसा एवरेज पेक्षाज सरी एनारी वेक्ती एवरेज योड़ी जर वैल्यू आना तसेल वैल्यू कि वहां कॉंटिटी कि अजे काई त्या वेसला एवरेज मदे न्यू एवरेज नविन सरासरी मदे काहिस बदल होनार नाही ओकी ही जाली कंडिशन नंबर वान कंडिशन नंबर टू काई बोलते है कि अवरेज पेक्षा कमी जर एखादी वैल्यू ये तसेल अवरेज पेक्षा कमी वैल्यू जर एखादा मानूस आना तसेल तो काई करेल गरूप मदला लोकान करून चॉकलेट घ्योंगेल राइट तया वीच एवरेज़ ची वैल्यू डिक्रीज वोना रहा है यह उडरा वग्ति एवरेज पिख्षा जस्त वैल्यू अनत असेल अवच पिख्षा जस्त वैल्यूंट असेल तायम ला तो काई करेल जे काई एक्स्ट्रा कॉंड़ेटी है ते सग्यान मदे डिस्ट्रिब्यूट करेल ठीक है तरह न्यू आवरेज कसा असना रहे जासत असना रहे ओके ही कंक्लिउजन जाली आता है जा बेसिस वर मी तुमाला शॉट्कट कस वाप्राइस ते मी एक्स्प्लीन करें ओके कंडिशन समझाला पाई जबस बाकी काई गरज नहीं है बाकी चागोश्टी जासत डोक्याद गयाई ची गरज नहीं कंडिशन काई प्लीज लग्षे दया एक मेंटर स्क्रीन कंडिशन काया है मैं पहला क्वेश्चन अपन वाटलस शॉट्कट ट्रिक नीच सॉल करूँ ठीक है पहला क्वेश्चन काया लग्षे दया मी तुमाला दोन मेथड सांगित लिओ ते एक ट्रेडिशनल मेथे ता फ ची वैल्यू अनि एक साइड लगा है सम ची वैल्यू एन ची वैल्यू मंझे काया नंबर ओफ स्टूडेंट पहला कंडिशन मदे नंबर ओफ स्टूडेंट किती यत बासस्त त्यान ची सरासरी किती आए 54 किलो अनि सेकेंड कंडिशन त्या मदे जमां टीचर ला आपन इंक असरी जाता है ठीके तर आशा कंडिशन ला सम मेथरला आपन काई केलो तो 62 इंटू 54 जे काई समेशन एल 63 इंटू 57 जे काई समेशन एल ता दोगांचा डिफरेंस कालो तो 3348 3591 या दोगांचा डिफरेंस ग्या मैं 3591 माइनस 3348 करा काई नारे डिफरेंस 243 किलो मंजे आरथा जे ये नारा वेक्तिया है ये नारा जो टीचर है तो वजन किती आसना ले 243 केज जी आप्शन नमबर डी बोल लो तो आपन ठीक है कोशन मदे काई दिलेला अधि ते बगूंगी है एन आहे माम आवरेज आहे एन किती दिलेले बासस्ट विद्धार्तियो ते तैंची सरासरी होती 54 नंतर जाला एक टीचर एड प्लस वन जाला त्या मदे सरासरी मदे वार जाला प्रस त्री जा आता जाला 57 केजी हा जाला 54 क ठीक है तर या मदे टीचर से वेट कड़ाला सांगीत ले एक लक्षत गया यह नारा वेक्ति कोना है बाहरूने नारा वेक्ति कोना है टीचर टीचर नी काई के लिए सरासरी मदे वार के लिए सरासरी मदे कितीनी वार के लिए प्लस तीन नी वार के लिए एक लक्षत गया जवडी काई वाड असते, प्लस तीन ची, ते प्रतेक विद्धारत्या साथी आए, लक्षा तेते तुम्हाला, लक्षा तेते आए, अर्थात, पहिली, पहिली एवरेज, ओल्ड एवरेज, पुराना एवरेज क्या होता, 54 होता, पुरानी सरासारी 54 होती, त्या मदे वाड कि ची होती है, तीन ची होती है, पन प्रतेक विद्धारत्या साथी, एक लक्षा त गया, एका विद्धारत्या साथी जर, प्लस तीन नी वाड होता सेल, तर 63 विद्धारत्या साथी कितीनी वाड होना रे, 63 इंटू 3, संपला, इथे टागों द्या, 63 इंटू 3, आंसर ये ना समझुन ग्यादी वेवस्तित कि कशा पद्धती नी मी कशला काई इंपोर्टेंट्स दी लेला है, ठीक है? लास्ट ग्यान माई करा लागला, माई 62 इंटी, 54 राओ लागला, 63 इंटी, 57 राओ लागला, काइच कराहई चे घरजने, काही कर्ना तुम learner, जे काई पूराना एवरेज है? पूराना आवरेज काया है माम? इथे पूराना एवरेज काया है, ओल्ड आवरेज काया है, 54 kg, 54 kg, मंज़े काई वाड होता से, ओवियेसलि वाड होते है प्रश्णाथ सदिलेल है वाड कसात होते हैं आवरेज मने वाड होत है किती ना शो म्हिए अमी देखन और कितीनें honINO उसले प्लस थीन ञच्बा जीन थे जो07ो प्रतेक विद्ध्ध्यार इसलें ग्यों भी ल현 engineered तो 63 विद्धारता अंसर्टी तो की ते ग्यों नहीं 63 इंटू 3 अंसर का एल 189, so 54 प्लेस 189 इस इक्वाल तो 243, ठीक है, हला परत, दोन मेथ़ड नी सौल करू, अलक्षत गया, तुम्हाला जी मेथड सोपी जायल, ते सोल कराई जाय, ठीक है, माजा प्रहतना रहेल, तुम् मीन वेट ऑफ 34 स्टूडेंट, चाउतिस स्टूडेंट सजे मीन वेट आहे, स्कूल मदे, ते किती दिउन्ठेव लेला हे, 42 किलो दिउन्ठेव लेला हे, इफ दे वेट अफ दे टीचर भी इंक्लूटेड, दे मीन राइजेज भाई 400 ग्राम्स, फाइंड दे वेट अफ द स्टूडेंट से वजना ची सरासरी आहे, ते दिउन्ठेव लेला हे, 42 किलो, 42 किलो, ऑकी? आता एक टीचर ला आपन इंक्लूड केलो, या मम देख टीचर ला आड केलो, है ची सरासरी, स Wisव लेला की मेंबर कीती साले, 35 मेंबर साले टीचर आड केलों, छीक है? तर हैं चा च वाद ससरी आहे ती 400 ग्राम नीवाड ले ली आ यह नारी जे नविन ससरी आहे ती 400 ग्राम नीवाड ले ली म logrily मी तुम्हेले गोष्ट शांगीत लियू थी कदी पन आपन गोष्टी compare करतो तेमां comparison मतते कदी पन units सार खासाला पायेaterialезated 42 Fellows देले ले तो 42 ग्राम देले ले बी कहाई करे लेँ फोर्टी 400 ग्राम्स जी आहे सवरी या 400 क्लो मदे करते कशा पधतनी लग्षे दया एक किलो मनजे किती आसतत एक किलो मदे शंबर मंदे तर 400 ग्राम साथी किती किलो so x is equal to 400 upon 1000 cross multiplication करा जाना सम्झतने 0.4 kg होप सगे ना समझला से मिकाई के ला 400 g होता 400 g होता 400 g 400 g लाक शाद कर्मट के ला 1 kg 1 kg मंझे 1000 g असता 400 g मंझे किती किलो ले 400 भागी ले 1000 करा तर ना रे 0.4 kg जाना जाना conversion ना ही समझला तैनी कॉमेंट सेक्ष्न मदे मला ड्रॉप करूं करवा अथा जाला है 42 kg नमें मेंबर्स किती आहेत अवरिज ठीक है आधी विद्धार्ती किती होते माम 37 विद्धार्ती होते त्यांची सरासरी किती होती 42 आता विद्धार्ती मदे एक मेंबर एड जाले ले 35 मेंबर जाले ले आता 35 मेंबर आणि आता हैंची सरासरी जी आहे 0.4 किलो नी वाल ले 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 पॉइंट फोर किलो निवाल लेली है, मजो 42.4, ओके, बेसिकली सम मेथर्ड चा द्वारे आपन काय करना राच, सम मेथर्ड चा द्वारे, जी पहली मेथर्ड तुमाला शिकोली होती, 24 गुनिले 22, 35 गुनिले 22.4, जे काई सम येल 2 गानची, त्यांचा डिफरंस गहेचा, समझला, दोगानचा गुनाकार गहा, 37 गुनिले 22, 25 गुनिले 22.4 जे काई तुम होती अपली मेथर्ड, डिपरंस गहेचा, Eight ह यह उड़ाज question आए, तेचा पिक्षा ही simple method में तुम्हाल explain करूं सांगते, जह होती deviation method, का होती अपली method, deviation method, जन्ना last time नाई समझ ले तेनी आता लक्षदा deviation method, deviation method में तेका करनार माम, N, आनि average, टोटल विद्धार्ती किती आयत, 34, school में ते right, student आयते, आनि average किती आये, 22 सायवरे जाए 22 किलो ख्या मदे एक मेंबर एड होतो है मेंबर किती जाले 35 सरासरी किती नी वाड़ती है 0.4 नी अर्थात वाड़ती है 22.4 मि तुम अलगा है संगित लोत तो यनारा वेक्ती एक्स्ट्रा ग्यूने तो है अर्थात 0.4 किलो ग्यूने अले तो प्रत्ते एक विद्धारती है 60 आनना रहे पहिली पुरानी सरासरी का आया है 42 या मदे इंक्रिमेंट वाइली ना इंक्रिमेंटस वाइली वजना मदे वाड़ वाइली हो कितीनी वाड़ वाइली 0.4 नी 0.4 मेंटसर सपल तुम्हें करू शक्ता सिंपल तरीका होता है या मदे कूछन आये का नहीं है तो दोग्दोर मल्टिप्लिकेशन गया सबस्ट्रैक्शन गया तैब एक शाहिस सोपी में थड़ी है या मदे मी काई सांगितला पुराना अवरेज 24 गयाईच त्या मदे वाड होता है ये नारा वेक्ती एक्स्ट्रा ग्यूने तो ये किती एक्स्ट्रा ग्यूने तो मैं 0.4 kg 400 ग्राम दिल भती तो ये लामी किलो ग्राम मदे कनवर्ट केला एका विद्ध्यारत्या साथी Zu.4 kg नी इंक्रीमेंट वाएपई 30 सरा सरी वाल ले लिये 42.4 मझे 0.4 नी, प्रतेक विद्धर ता 30.4, तब 35-30 काड़े चाए अपलाला, 35-30 के थी तर, 0.4 into 35, मझे 22, जे पहली उती प्लस 14.0 is equal to 56 kg हाज आला question, ओकी, हाएक टाइप चा थर्ड टाइप ओफ question भगूई थे, लक्षदया the average age of six workers, सहा worker आहे थ, okay, सहा worker आहे थ in a company is 37 years if a new worker is employed, the average is decreased by two years, find the age of the new worker, option दि ले ले 23 kg, 56 kg 76 kg और डी आहे 18 kg question ला हतालना चाए आदी same method ने अपन जाऊ, आणी question आदी तर समझुन क्यों, और अब question मी मराठी तर प्रवाड के लेला, नहीं है तर complain नहीं आएला पाईजे लक्षदया, सहा worker आहेत सहा काम करना रे मानसा हैत ठीक है, त्या सहा काम करना रे आम मानसा ची वया ची जी सरासरी दि उंठव ले लिया है ती आहे 37 years average average, सरासरी total number of members सहा worker आहेत 6 37, सरासरी right question मदे काय सांगित ले जर एक नवीन member के वाँ, नवीन worker आपन add के लहे चामदे मझे total किती member जाले आता, 7 member 7 worker जाले, तर जे का average आहे, अत्ता, परेंच example मदे आपन काय बग इतले होता है average increase होया लेला, तर इत्ते काय दिले average decrease होता है कितीने decrease होता है ते बगू average is decreasing by 2 years जादी 37 years जाहे ते सरासरी होती, आत्ता, दोन नी जाहे घटत आहे, मझे आता किती असना रे 25 years ओके, तर some method मदे काय आसता, simple माम, 6 गुनिले 37 करा 7 गुनिले 35 करा जे काय डिफ्रेंट से इल ते तुमसा answer असना रे simple होता simple होता, लोड़गे नाशर का काय नो तो, ओके, well and good आता या मदे, deviation method simple trick नी कसा सोड़ो आपन ते भगू मैं तुम्हा लगाय सांगितल होता care about us करो आपन question काय होता n average n मंजे number of worker सा वरकर होते मैडम सा वरकर ची वया ची सरा सरी होती थी 37 years होती या मदे काय जाला एक member add जालेला आता जाले 7 worker जी सरा सरी आये ते दोन नी घटले लिये 35 years सरा सरी जालेला तर या मदे पुरानी सरा सरी किती आये 37 आता यावेस मी minus गेनार का minus गेनार कारण सरा सरी मदे decrease आलेला है deduction आलेला है किती वर्षा चा दोन आता परेंच एक्जेम्पल मदे काय बगितल होता मनुन मी थे काय गेतला आता परेंच पहला चा question काय होता increases होता मैं मनुन थे मी काय गेतला plus गेतला मनुन लोड गाय चा tension होता यामदे पन यावेस या question मदे twist काय आहे decrease आहे decrease आहे मनुन minus मी तुम आला काय सांगितल होता है जम्वा यह नारा वेक्ती कमी घ्यूने तो त्यम्वा average कमी होना रहे समझला यहोड यह टायम दिला ओल्ड बैचला सुदा यहोड़ा टायम ना यह दिला है तो प्लीज यह थोड़ा level of understanding जी आहे तुम्छी वाडवा भी लागेल तुम्हाला calculation कड़ी लक्ष दाव लागेल 37 minus यह नारा वेक्ती किती कमी घ्यूने तो है टोटल मेंबर साथी तो दोन नी कमी घ्यूने तो है साथ मेंबर आये गुणी ले दोन समझला समझला संपला calculation 37 minus 14 23 लास्ट कोश्चन में दे काई केले होता है 22 पूराना average होता यह नारा वेक्ती 0.4 जास्त गूने तो 0.4 गुणी ले एका विध्धरता साथी 0.4 जास्त गूने तो 35 विध्धरतां साथी तो किती जास्त गूने ले 35 गूनी ले 0.4 Similarly similarly पूराना average किती होता हो 37 30 यह नारा वेक्ती किती कमी घ्यूने तो है कमी घ्यूने तो है मंझे तो minus 1 यह नारा वेक्ती प्रतेक विद्धार्ता साथी एका विद्धार्ता साथी दोनी कमी ग्यूने तो तो साथ विद्धार्ता साथी तो किती कमी ग्यूनेल साउदा कमी ग्यूनेल मैं कमी ग्यूने तो यह मंजे माइनस तेविस किती सिंपल अनी सोपी मेथड होती आंडेस्टांडिंग ची, तरहें लेक्शेर ची तीन कोस्टोंस सम्जोन आजा एम होता, ठीके, में प्रहतना केला सम्जोने चाछा, खोब तुम्हाला समझला सेल कोस्टों काय होता काहिने, समझला सेल कॉमेंट सेक्षिन मोदा डुब करूं करवा, जाने है पुर्वी एक अ सोबद सोबद मल एक्चुली एवरेज वर्ती अजुन एखादा लेक्चर गयाईचा है ठीके हाडली एक ते दोन लेक्चर करना दोन तासाचा लेक्चर गयाईचा होता मला आजा टोल्ड यू तू आवर्स सा एक तते मी वन गो मदे कंप्लीट करेल किम्वा लॉजिकल रीज रीजनिंग हार पोर्शन lawmakers replace this, डोनी परक्षां मित्राइचा सजट करेल किन्ए लॉजिकल रीजनिंग यूए यहाला चीछाली लॉजिकल रिजनिंग यूजनी यूड यूजिकल रिजिकल रिज्निंग यूड जास्ति वेरेड परै लागत्वाना चसोटा समय बास पाक् इक्षन सेंज जाला ओकी एनलोजी जाला सगेट टॉपिक्स जाहे तमें एकदम सोप्या मेथड नी तुम्चे घ्यून गेल तला जास्तर वेलनाई दनार मी कोश्चन सग्या टाइप चे क्लास मदे सॉल होतील ट्रिक्स देल तुम्ही तुम्चा लेवल ला कुटले है लेवल अफ डिफिकल्टी चा कोश्चन जरी आल तुम्ही सॉल कराल ही मी तेची कैरेंटी देल रहला प्रश्चन मैथेमाटिकल रीजनिंग चे अजून काही टॉपिक आहे तुम्ही आशे बकत आहे मैथेमाटिकल रीजनिंग दिसाल आशे वर्ती वर्ती दिस्ती के ओड़ेट टॉपिक है अता या मदे टाइम डिस्टन्स और श्पीड वर्ती पन एका वर्शी कोश्चन होता है तर हे करना पन कर जेचा है सिंपल इंट्रस्ट कंपाउंड इंट्रस्ट ओके हाँ टॉपिक तला सोड़ू न अजून कुटले टॉपिक साहथ बोला तर आपन बोलू शकतो कालेंडर क्लॉक एंड कालेंडर वर्ती पन एक वर्शी कोश्चन है तर ही आशे कहें टॉपिक साइथ, हैला एक एक वेटेज से सोड़ला बाकी चाहें एक एक कोश्चन तर यूँ शक्तो मनुन हे करत करत कवर लॉजिकल रिजनिंग कवर करने इंपोर्टेंट है, आजा यह ना रहा यहां वीक मदे, कम्प्लीट है, कम्प्लीट वीक मदे, थोड़ी मेंटल स्टेट तु मी दाखवा, कि मैं लॉजिकल रिजनिंग है गहिल, सोबत मैथेमाटिकल है गहिल, तर ती सीटिंग केपैसिटी मला पीज दाखवा, लेक्चर्स रेकॉर्डेर स्टाकना रहे मी, तर रेकॉर्डेर लेक्चर्स अधी व्यवस्तित बगून ग करो, ठीक है, लॉजिकल रिजनिंग है को तै टापिक है, तर रेकॉर्डेर स्टिल काहि दिवस्पोर्ट करा है यहाँ गोश्टिला, ठीक है, अच्या लेक्चर पूर्ट यहोड़ा चाहे, कुटला ही डाउट असल, कुटला ही डेवियेशन मेथड मेधली गोधी गोष्ट मझे लिए सब्सक्राइब करूं नकी करवा so this was end of today's lecture thank you for watching it have a great day everyone bye